हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का इस इंफॉर्मेशनल प्लेटफॉर्म, जहां हम आप सभी तक भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी, स्टेट या इंस्टीट्यूट की तरफ से अगर टीचिंग पोजीशन पर किसी भी तरीके का कोई रिक्रूटमेंट निकल कर आता है, उसका इन्फॉर्मेशन हम अपने यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। हम तकरीबन रोज़ाना चार से पाँच टीचर से रिलेटेड वैकेंसीज़ के ऊपर वीडियो लेकर आते हैं, जिसमें हम प्रॉपर पोस्ट से संबंधित जो इन्फॉर्मेशन रहता है, जिसमें सीटों की संख्या के ऊपर हम बात करते हैं, क्वालिफिकेशन के ऊपर बात करते हैं, साथ ही साथ जो फॉर्म को अप्लाई करने का लास्ट डेट रहता है, इन सभी चीज़ों को हम वीडियो में स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करते हैं, जिससे आप सभी तक इसका इन्फॉर्मेशन भी पहुंच सके और फॉर्म को अप्लाई करने में आप लोगों को थोड़ी सी हेल्प भी मिल सके। तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे Janaki Devi Bajaj Institute of Management Studies and Research, जो कि S N D T Women's University Pune campus Maharashtra के अंतर्गत आता है। इसका एफिलिएटेड कॉलेज है, जहां से रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए, जिसके ऊपर आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। हम यहां पर देखेंगे कौन सा पोस्ट है, कितनी सीट है और साथ ही साथ फॉर्म को अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो क्या रखा गया है। तो इन सभी चीज़ों को हम वीडियो में डिटेल्स में समझने का प्रयास करेंगे। जो लोग चैनल पर नए हैं या जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि इस तरीके का सभी अपडेट आपको समय पर मिलता रहे। तो यहाँ पर जो एडवर्टाइजमेंट रिलीज़ किया गया है, इसमें आपको एप्लीकेशन करने के लिए इनवाइट किया गया है। एज ए assistant professor आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर जो पोस्ट निकल कर आया हुआ है, गेस्ट फैकल्टीज़ यानी टेम्परेरी बेसिस पोस्ट के लिए रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं। टू टीचर्स फैकल्टीज़ में यहाँ पर रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है। एकेडमिक सेशन जो इसका है two thousand twenty four twenty five का है और यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ एलेवेंथ मंथ के लिए यहाँ पर आप असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट पर वर्क कर पाएंगे, क्योंकि टाइम ड्यूरेशन यहाँ पर एलेवेंथ मंथ ही मेंशन किया गया है। जो लोग फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वो इस यूनिवर्सिटी के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर यहाँ से आप लोगों को इनका जो ईमेल रहेगा, इस ईमेल पर अपना रिज्यूम भेजना है। इस नोटिफिकेशन में भी ये ईमेल मेंशन है। इसी ईमेल आईडी पर आप लोगों को अपना एक रिज्यूम, जिसमें आप लोगों का सेल्फ इंफॉर्मेशन, क्वालिफिकेशन और साथ ही साथ जो आपका एड्रेस है, सारी चीज़ें मेंशन होनी ज़रूरी है। उसी के साथ जो आपने क्वालिफिकेशन अचीव किया हुआ हो उसका फ़ोटो स्टेट करा लें और सेल्फ अटेस्टेड करके आप इस रिज्यूम के साथ अटैच करके इस ईमेल आईडी पर आप लोगों को सेंड कर देना है उनतीस जुलाई दो हज़ार चौबीस से पहले। जो लोग यहाँ पर शॉर्टलिस्टेड रहेंगे उन्हें इस पोस्ट के लिए इस पोस्ट पर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा और जो यहाँ पर इंटरव्यू में सिलेक्टेड होंगे उन्हें यहाँ पर अपॉइंट कर लिया जाएगा। तो अगर आप फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। उनतीस जुलाई यहाँ पर लास्ट डेट रखा गया है। अब यहाँ पर सब्जेक्ट जो है वो एम सी ए एम में आपको असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए अन एडेड पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगा जा रहा है और इस पोस्ट पर जो क्वालिफिकेशन है अगर उसकी बात करें तो आपको ए आई सी टी ई के अंतर्गत अपना क्वालिफिकेशन, जिसमें पोस्ट ग्रेजुएशन तक की डिग्री आप लोगों के पास कंप्यूटर एप्लीकेशन में या कंप्यूटर साइंस में आप लोगों ने लिया हुआ है भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी या फिर ए आई सी टी ई जो अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट है, अगर यहाँ से आप लोगों ने भी मास्टर्स अपना किया हुआ है रिलेटेड सब्जेक्ट में तो आप इस पोस्ट पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर स्पेशलाइजेशन भी प्रेफर किया गया है। यहाँ मास्टर्स इन कंप्यूटर एप्लीकेशन में एक पोस्ट पर रिक्रूटमेंट मांगे जा रहे हैं, वहीं मास्टर्स इन कंप्यूटर साइंस में with NET in computer science के लिए यहाँ पर एक पोस्ट रखा गया है। तो मास्टर्स में भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, अगर आपके पास नेट है तो भी आपके लिए एक पोस्ट यहाँ पर रखे गए हैं। अब हम बात करते हैं इस पोस्ट पर क्या सैलरी आप लोगों को प्रोवाइड कराई जाएगी। तो यहाँ पर जो आपकी मेरिट बनेगी, जब आपका इंटरव्यू होगा, जो आपका मेरिट उसमें बनेगा उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर आप लोगों की जो सैलरी है वो सेट की जाएगी। तो यहाँ पर सैलरी से रिलेटेड चीज़ें मेंशन नहीं है, मेरिट के हिसाब से ही सैलरी आपको प्रोवाइड की जाएगी। अगला रिक्रूटमेंट यहाँ पर अकाउंट डिपार्टमेंट के लिए निकल कर आया हुआ है और ये टीचिंग फैकल्टीज़ में रिक्रूटमेंट नहीं है। यहाँ पर असिस्टेंस अकाउंट का पोस्ट है और यहाँ इस पोस्ट पर जो लोग फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं उनके लिए क्वालिफिकेशन सिर्फ और सिर्फ एम कॉम डिग्री मांगी गई है। आपने भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी से फर्स्ट क्लास में पास आउट किया हुआ है तो आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपके पास दो साल का वर्क एक्सपीरियंस भी होना ज़रूरी है, अकाउंटिंग में, फाइनेंस में, टैक्स में आपने एक्सपीरियंस लिया हुआ है तो आप इसका जो फॉर्म है वो अप्लाई कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं उनतीस जुलाई से पहले फॉर्म अप्लाई कर लें। इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इन्फॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.